Masoor pulao की रेसिपी बहुत ही टेस्टी बनकर रेडी होती है। ये pulao कम टाइम में और बहुत ही आसानी से बनकर रेडी हो जाता है। प्रेशर कुकर में बना लेते हैं ये pulao ताकि और भी जल्दी से ये बन जाए। तो तेल डाल लेते हैं 1/4 कप। खड़े मसालों में लेंगे एक छोटा दालचीनी का टुकड़ा, 2 तेज पत्ता, 1 चम्मच शाही जीरा, 2 है स्टार फूल, 4 से 5 हरी इलायची, 4 से 5 लौंग, 6 लेंगे हरी मिर्चें बीच से स्लिट की हुई। ये सारे मसाले गर्म तेल में डाल देते हैं। साथ ही इसके डाल देंगे एक मीडियम साइज की प्याज पतले स्लाइसेस में कटी हुई। फ्राई कर लेते हैं प्याज को, हल्का सा इस पर गोल्डन कलर आ जाए तब तक प्याज को हम फ्राई कर लेंगे। प्याज जैसे ही फ्राई होकर रेडी हो जाए इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच भरकर अदरक लहसुन का पेस्ट। करीब 1 मिनट के लिए अदरक लहसुन के पेस्ट को फ्राई कर लेते हैं प्याज से, इससे इसका कच्चापन चला जाएगा। अब टमाटर डालना है 2 मीडियम साइज के, जिसे मैंने बड़े पीसेस में काट लिया है। आप चाहें तो इसे छोटे पीसेस में भी काट कर डाल सकते हैं। साथ ही इसकी डाल देंगे हम 2 बड़े चम्मच भरकर दही। पाउडर मसाले में डालेंगे आधा चम्मच धनिया का पाउडर, 1 चम्मच डालेंगे जीरे का पाउडर, 1/4 चम्मच डालेंगे हल्दी का पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्चों का पाउडर। हल्दी और लाल मिर्चों का पाउडर ना डालें अगर आपको ये pulao को वाइट बनाना है तो। आधा चम्मच डालेंगे गरम मसाले का पाउडर। 2 से 3 मिनट के लिए इस मसाले को हम मीडियम फ्लेम पर भून लेंगे। जैसे ही तेल अलग होने लगेगा मसाले में से, इस टाइम पर हम इसमें डाल देंगे 1 घंटे के लिए भिगोकर धोई हुई खड़े मसूर। 2 से 3 मिनट के लिए खड़े मसूर को हम मसालों के साथ भून लेते हैं मीडियम फ्लेम पर। इसे ज़्यादा पकाने की हमें ज़रूरत नहीं, चावलों के साथ ये अच्छी तरह से पककर सॉफ्ट हो जाएगी। खड़ा मसूर जैसे ही मसालों के साथ भुन जाए हमें इसमें डाल देना है पानी। चावल हम लेंगे 2 कप भरकर, इसके लिए हम इसका 1.5 गुना पानी डालेंगे 3 कप, और दाल के हिसाब से हम डाल लेते हैं आधा कप पानी। तो टोटल हो गया ये 3.5 कप पानी। अब पानी में बॉईल आने का इंतज़ार हमें नहीं करना है, बस चावल को हमें डाल देना है। प्रेशर कुकर में हम चावल बना रहे हैं, इसलिए हम चावल को बस 10 मिनट के लिए भिगोकर धोकर डालेंगे। साथ ही इसके डाल देते हैं हम pulao के हिसाब का नमक। थोड़े से डाल देंगे बारीक कटे हुए धनिया और पुदीने के पत्ते। अब मिक्स कर लेते हैं हल्के हाथों से सारी चीज़ों को। 2 बड़े चम्मच भरकर घी अब इस पर डाल देंगे। ढक देते हैं प्रेशर कुकर को और इसे हाई फ्लेम पर हम पक जाने देते हैं। 2 सीटी आ जाए हाई फ्लेम पर तब तक हमें इसे पकाना है। फिर फ्लेम को हम बंद कर देंगे और प्रेशर कुकर को हम इसी तरह से छोड़ देंगे करीब 15 मिनट के लिए। अपने आप ही सारा प्रेशर निकल जाए, इसके बाद हम ढक्कन हटा लेंगे। चावलों को हल्के हाथों से नीचे से ऊपर की तरफ चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। इसे आप बस दही वाले रायते के साथ सर्व कर लीजिए या फिर आप इसे कोई स्टार्टर या ड्राई ग्रेवी के साथ सर्व कर सकते हैं। तो है ना ये आसान और मज़ेदार सी रेसिपी, ट्राई करें। रेसिपी अच्छी लगी तो थम्स अप ज़रूर दें। चैनल पर नए हैं तो ऐसी ही और आसान रेसिपीज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।